नमस्कार साथियो निउस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं तकरिबन चार महीने हो गए भारतिय सम्विधान से अनुछे 370 और 35 एको अर्थहीन किये हुए जो भारतिय सम्विधान में सेस भारत और कस्मीर के वीच एक पुल का काम किया करता था इन चार महीनों के बाद कस्मीर की क्या इस्थिती है इस पर बाचित करने के लिए हमारे साथ हैं कस्मीर पर दसकों से लिखने वाले लेखा को और पत्रकार गौतम नौलक खा तो इन चार महीनों में कस्मीर से खबरे भी आई होंगी उन खबरों को पढ़ने के बाद वो कौन स 22 दिन में कैद में रखा हुआ है और ऐसा है नहीं है कि केवल कश्मीरी ही इससे प्रताडित है जम्मू के बाशिंदे भी इससे प्रताडित है क्योंकि इंटरनेट पर जो प्रतिबन लगाया हुआ है वो वहां भी काम कर रहा है और छोटी छोटी चीज़ हैं आप ये देखे ना नैशनल ये जो इंटरेंस एलिजिबिलिटी एग्जामिनेशन होता है जिसमें कि छात्रों छात्राएं एग्जाम्स में हिस्सा लेती हैं आल इंडिया सेलेक्शन के लिए वहां कश्मीर के बच्चे इस बार कुछ करना पाएं क्योंकि इंटरनेट डाउन था तो तमाम जितने बच्चे हैं लाकों की तादाद वो इस बार हिस्सा ने ले पाए यहां से लेकर आप उपर तक जाईए बिजनिस ठप है कश्मीर चेंबर ओफ कॉमर्स का अनुमान है कि बारा हजार से भी अधिक का नुकसान उन्हें सेहना पड़ा है इसकी भरपाई कौन करेगा इसके बारे में कोई जानते नहीं है लेकिन बड़े-बड़े ख्वाबी पुलाव पकाई जा रहे हैं कश्मीर के नाम पर मसलना एक छोड़ा सा मैं आपको उधारन देता हूँ अभी हाल में स्टेट इंड़स्टिल डेवलपन कॉर्परेशन के जो अध्यक्ष है उन्हें ब्यान दिया कि करीब 13,000 करोड का इंवेस्मेंट जम्मू कश्मीर में आ सकता है और इसमें 62 प्रपोजल आएं है करीब 40 के करीब इंवेस्टर्स की तरफ से 62 आएं है जिसकी कुल संख्या 13,000 करोड है लेकिन साथ में उन्हों ने ये भी कह दिया कि ये केवल एक्सप्रेशन ओफ इंडरेस्ट है इसका मतलब है कि अभी लोगों ने अपनी दिल्चस्पी दिखाई है इसमें से कितना एक्च्वल इंवेस्मेंट होगा उसके बारे में किसी को नहीं पता है और वो कुछ कहन नहीं सकते है इसमें ये मैं चोड़ना चाहूंगा कि राकेश गुपता जो की अध्यक्ष हैं जम्मू चेंबर अफ कॉमर्स के उन्होंने चुनोती दी उन्होंने का ये तेरा रुपए भी अगर लागत आ जाए तो भी बहुत बड़ी होगी उन्होंने का कि करप ब्रश्टा चार अच्चार अच्छा रसमसी मामें हैं जम्मू कश्मीर में लॉइन ओर्डर की बहुत बड़ी भारी समस्या है तमाम इंटरनेट बंद है कम्मिनिकेशन बंद है सारा ठप पड़ा हुआ है ऐसे महौल में कौन आएगा पैसे लगाने लेकिन दूसरी तरफ कुछ और कारवाही भी चल रही है वो यह है कि सरकार ने डिस्ट्रिक्ट जो कमिशनर्स है उनको यह आदेश दिया है कि वो अपने अलाके में जितनी भी राजकी जमीन है उसकी डेटेल्स भेजे क्योंकि वो एक लैंड बैंक बनाना चाहती है आइडिया यह है कि करीब 17,000 कनाल हाट कनाल का एक एकड़ बनता है तो 17,000 कनाल उन्होंने अभी तक रेखांकित की है जिसमें 10,000 कथुआ और सामबा में है करीब 5-7,000 कनाल के करीब कश्मीर में है जादा तर गंडरबल और कुपवारा में लेकिन अभी भी जो में जो अगर हम सिटको के अधियक्ष के बयान को देखेंगे गहराई से तो वहां से आपको पता लगेगा कि जादा तर लोगों ने जो दिल्चस्पी दिखाई है वो दिखाई है ट्यूरिस्स डेस्टिनेशन में जमीन और प्रॉपटी हट्याने की ये खुद कह रहे हैं सिटको के ही लोग उनका कहना है कि गुलमर्ग, सोनमर्ग, पहलगाउ इन जैसे अलाकों में कुछ लोगों ने होटल बनाने की और रेस्टरॉण बनाने के लिए जमीन या प्रॉपटी अक्वाइर करने की दिल्चस्पी दिखाई है लेकिन ये सारे अभी हवावी पुलाव हैं केवल इसलिए क्योंकि अभी हालात सामान नहीं हुए हैं सरकार की क्या ये उजना हैं वो धीरे धीरे सपष्ट होती जा रही है लेकिन वो कितनी कार्याविन थो पाएगी इसके बारे में कुछ कहना अभी गलत होगा क्योंकि अभी स्थिति बड़ी असामान नहीं है तो आपने सरकार की उजनाओं को बताया उन पहलों को बताया जिससे सरकार उन से जोडने की कोशिस कर रही है लेकिन उनकी अभिव्यक्तिता को तो बंद किया जा चुका है ना उनके सिविल सोसाइटी के लोग नहीं बोल रहे हैं बुद्धी जीवी नहीं है इन सारे चीजों को जब आप जोड लेते हैं तब कैसी इस्थिति उनके लीडर्स को बंद कर रखा है पुलिटिकल पार्टी नजर बन दें चाहे वो आजादी पसंद हो यह हिंदुस्तान के साथ विले मानने वाले लोग हो सब को बंद करके रखा हुआ है पुलिटिकल एक्टिविस को उठाया गया है बच्चों तक को देखिए ना चाहर हजार के करीब बच्चों को उठाया है इन्होंने मतलब यह कौन सी शिष्ट सब्य सुसंस्कृत समाज है और राज्य सत्ता है जो की बच्चों को टार्गेट करेगा बच्चों तक को टार्गेट किया उनको भी नहीं बक्षा है तो फिर ऐसे स्थिती में इस तरह के कारिक मतलब बाते रखना एक तरफ से लोगों को यह इस बहकावे में रखा जा रहा है कि हम कुछ विकास कर रहे हैं और यह उनके हित्मे होने वाला है कैसे उनके हित्मे होगा जबकि वो कैदी हैं उसमें उनके कोई हिस्सेदारी नहीं है उनकी कोई कोई शामिल होने के लिए सरकार की तरफ से और सत्ता की तरफ से कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई जा रही है अभी सुरक्षा बल बहुत ज़्यादा हों गए सुरक्षा बलों की संख्या सरकार का कहना है कि सुरक्षा बलों की संक्या कम है और पहले से कम हो गई है एक सरासर गलत सुरक्षा बलों की संक्या वहां लगातार जो बड़ी है वो 5 अगस के बाद उसमें भी बड़ोत्री की है ये इजाफा हुआ है ये हम सब जानते हैं Northern Command के GOC NC जो की चीफ है उनके उनका तो बयान है कि हमें Northern Command के अतरिक कमांड से सिपाईयों को बुलाना पड़ा, वो क्यों? क्योंकि आपको और जरूरत थी फौज को उधर लगाने की, अब उन्हें वो LOC पर लगाया है, कि कहां लगाया है, उसकी बात अलग है, लेकिन ये तम लोग तो आप, लोगों को तो आपने क्यादी बना कर रखा है, तो ऐसी इस्थिति में उन मंत्रियों को बयान को आप कैसे देखते हैं, जो कहते हैं कि कसमीर से कुछ भी नहीं सुगगाहाट हो रही है, जब सुरक छबलो की इतनी इस्थिति है, ऐसी इस्थिति इसलिए तो यह उसी के, उसी बन्याद पर वो अपनी बात को करते हैं, एक छोटा सा मैं आपको उधरन देना चाहता हूँ, फरवरी 14 से लेकर 5 अगस तक, 171 दिन, पुलवामा के उस हमले के बाद, 171 दिन इंटरनेट लोग डाउन नहीं किया गया था, और उसमें तमाम चीज़ें चल रही थी, आज 5 अगस के बाद, इंटरनेट को बंद करना, और उसके पीछे ये तर्ग देना, कि इसमें इसको करने की पीछे हमारी ये बात देता थी, कि हम, हम पाकिस्तान को रोक सकें, हिंदुस्तान में गड़बड़ी करने से, यह उनका तुक है, इसका मतलब है कि पाकि पाकिस्तान के लिए निर्ने ले रही है, लगता यह है, तो यह यह तो एक बेतू की बात हो गए, तो एक तरफ आपने फौज इसकदर बठा कर रखी हैं, लोगों की तमाम आजादियां को चल दी गई हैं, उनके तमाम प्रतिनिदियों को आपने बंद कर दिया है, बच्च अब पाकिस्तान का आपने जिक्र लाया, तो अंतराश्टी समीकन जो कस्मीर के संदर में है, जैसे पाकिस्तान, अमेरिका, या साइंक तराश संग में इमरान खान की स्पीच, इन सारों को लेकर के इस समय क्या आप किरार है? देखे, पाकिस्तान का कश्मीर के मुद्दो पर एक स्टेक है, और ये 1947 से जुला है, इस बाद से कोई इंकार नहीं कर सकता है, ठीक है? लेकिन पाकिस्तान का हस्तशेप इतना बड़ा चड़ा का पेश करना, बताती है कि हमारी सरकार या तो निकम्मी है, या नालायक है जो की है, ठीक है ना? और आप जो कदम ले रहे हैं, उनके नाम पर अगर ले रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप अपनी नलायकी और अपनी निकम्मेपन को ही आप हिंदुस्तानियों के सामने भी और दुनिया के सामने भी पेश कर रहे हैं. हिंदुस्तान इस पाकिस्तान के ना कि माला जब कर सब कुछ हासिल ने कर पाएगा और हिंदुसानियों को भी समझने की जरूरत है कि हमें भी खुद पर देखना होगा कि सबसे बड़ी जो गलती है वो तो अपने लोगों की रही है आपने एक प्रश्ट उठा है ता शुरू में कि ये जो 122 दिन का जो पड़ा है उनके रोजमर्रा जिंदगी पर जो असर पड़ा है लेकिन मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि अफसोस है कि ऐसा विगत में भी हो चुका है लेकिन आज जो हो रहा है वो इंटरनेट के जमाने में हैं जब हमारी सरकार कह रही है कि डीजिटलाइज करना बहुत ज मतलब लोगों के उपर आपको किसी चीज़ को थोपने की मनशा है उनको साथ लेकर चलने की कोई आपकी दिल्चस्पी नहीं दिखाई देती अभी किसी प्रसासनिक अधिकारी ने वाने जिग दुतावास के संदीब चक्रवर्ती ने कहा कि इसराइल मॉडल को अपनाया जा इस पर आपकी क्या रहा है ये बहुत पहली बात तो मैं आपको स्वश्च करना चाहूंगा कि कोई डिप्लोमेंट आधिकारिक तोर पर इस तरह का ब्यान देनी सकता है अगरचे उसके पीछे या वो सरकार की बात को जग जाही ना कर रहा हो मेरा मानना है कि उसने अगर जेती है जो सोच है उसको सामने रखा है और ये अकेले नहीं है डिप्लोमेट हमारे तो IPS के अफसर लिख रहे हैं एकबारों में लिख रहे हैं खुले आम लिख रहे हैं डिमोग्राफिक चेंज की किस तरीके से कश्मीर में डिमोग्राफिक ट्रांस्वरमेशन लाना चाहिए कि वहां मुस्लिम्स की संख्या को कम करने के नाम मतलब देश भक्ती के नाम पर मुस्लिम्स की संख्या को कम करने के लिए आप हिंदू को उधर बसाना चाहते हैं और मुसल्मानों के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं जिससे कि वो मजबूर होकर वहां से चले जाएं इसलिए तो आपको याद होगा कि वो विग्यापन न केवल आर्मी ने भारतिय सेना ने लेकिन वहां की जो गवर्नर का जो एड्मिनिस्ट्रेशन है उसने बकाइदा विग्यापन चापे हैं पूरे पेच का जिसमें खुले आम ये कहा है कि जमीन के दाम बढ़ने वाले हैं और इसका फाइदा उठाना चाहिए लोगों को क्या मतलब है उसका इसके पीछे कि वल एक क्योंकी जिस भै और आतन्ग के भरों से उनने किया है आज वही भै और आतन्ग असराइली नागरिकों को परेशान भी कर रखा है तो یہ किसी का कल्यान करने वाली नहीं है इसमेना असराइली ओनका कल्यान हुआ है तो अगर हिंदुस्तानी सत्ता वर्ग ये समझता है कि इस्राइली मॉडल अपना कर कश्मीर में वो जो मर्जिय कर सकता है तो उसे इस्राइल की जो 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 अनुबाव है उससे ये भी सबग सीखना चाहिए कि भै आतंक में रखकर आप लोगों को आप खुद क्या कहते हैं शांती पर ये जिन्दगी नहीं जीए पाएंगे आप से अंतिम सवाल ये आप तो दसकों से लिखते आ रहे हैं तो सरकार ने कहा कि इसको समाप्त करने के बाद जो कस्मीर और सेस्भारत के बीच खाई है वो खतम हो जाएगे तो इन चार महिने के बाद आपको क्या लगता है खाई खतम हुई है कि खाई और अधिक बड़ी है ये तो बड़ी है तो स्पष्ट है इनके जो भरने का है मतलब इनकी नासमजदारी यार कहना चाहिए कि इनका जो डॉगमेटिजम है इनका तो एक बैचारिक डॉगमेटिजम है ना आरेसिस की जो विचारधारा है ये विचारधारा की एक डॉगमेटिक विचारधारा की एक कमजोरी भी होती है कि वो सोच सकने की अपनी समझने की शक्ती भी उनकी शितिल हो जाती है कटर विचारदारा वाले लोग हैं तो इनकी समझधारी के पर है लेकिन स्थिती तो सामान यह नहीं है संदीप चक्रवर्ती का जो बयान था उसमें एक चीज गौर करने लाइक है वो यह है कि उन्हें ने जो भी कहा वो कश्मीरी पंडितों के नाम पर वो कहते गए तो मतलब आजकल बड़ा आसान हो गया है कि कश्मीरी पंडितों के नाम पर आपको जो भी अपनी राजनेती का खेल करना है आप कर सकते हैं और इस सब्ता पक्ष के लिए तो यह और भी ज़्यादा आसान है कश्मीरी पंडितियों की वापसी के बारे में किसी का दो राए नहीं है सब चाहते हैं यहां तक तो मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि वो बिरहानवानी जो की जिसको की आतंगवादिक घोशित किया गया है उसने अपने फेस्बुक में यह लिखा था कि हम वापस चाहते हैं कि वो आए क्योंकि यह उनका हक है वापस आने का तो इसके बारे में कोई डिफरेंस ओपीनिन नहीं है लेकिन बार बार उस बात को उठाना और उसके नाम पर राजनीती करना अपनी और यह कहना कि कश्मीर की जो कल्चर है जो संस्कृती है वो भारती संस्कृती है और भारती संस्कृती हिंदू संस्कृती है जो कि बक्वास है बोगस है मतलब उसमें से आपने मुसल्मानों को पूरी तरीके से नाजर अंदास करती है उनकी संस्कृती के लिए कोई जगी नहीं छोड़े आपने इसका मकसद क्या था? इसका मकसद है कि कश्मीरी मुस्लिमानों को वहां से हटा दिया जाए हटाए जाए सके और हिंदुस्तान के लोगों को ये लगने लगे कि हाँ जी ये जो कर रहे हैं दुरूस्त कर रहे हैं लेकिन मुझे लगता है कि जैसे ये चार मेने तो अभी शुरुआत है इसको बदलने में वक्त लगेगा ये ट्रांजेशन का पीरिट है ठीक है? इस ट्रांजेशन में कुछ भी हो सकता है सरकार को और सत्ता पक्ष को ये नहीं समझना चाहिए कि उन्होंने जो अभी तक हासिल कर लिया है कि जी सफलता उनी की होगी ऐसा होता नहीं है इतिहास क्या मोड लेगा? ये कहना बड़ा मुश्किल है शुक्रिया इस पर हमसे बाचित करने के लिए भै के वाधार बना करके सांति प्रिय जिन्दिगी हासिल नहीं की जा सकते शुक्रिया आप देखते रहें न्यूस क्लिक